हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट सेवन वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट सेवन वीडियो में प्रश्नावली सेवन बी पे है और क्वेश्चन नंबर है वन। कह रहा है बिंदुओं, यहाँ पे दो बिंदुओं दी हुई हैं, को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। चलिए मैं एक काम करता हूँ, एक बिंदु P ले लेता हूँ जिसका निर्देशांक है माइनस तीन कॉमा चार, और एक बिंदु यहाँ पे Q ले लेता हूँ जिसका निर्देशांक है हमारे पास तीन कॉमा माइनस चार। हमें क्या करना है, इन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का निर्देशांक निकालना है। तो यहाँ पे हम लोग इसको मान लेते हैं कि R जो है ना इसका मध्य बिंदु। तो यहाँ हम लोग मान लेते हैं कि माना R बिंदु बिंदु P जिसका निर्देशांक है माइनस तीन कॉमा चार और बिंदु बिंदु Q है जिसका निर्देशांक है तीन कॉमा माइनस चार को मिलाने वाली रेखाखंड का मध्य बिंदु है। आर क्या है, बिंदु P और Q को मिलाने वाली रेखाखंड का मध्य बिंदु है। तो हमें R का निर्देशांक निकालना है, तो हम लोग मध्य बिंदु सूत्र जानते हैं। मध्य बिंदु सूत्र मैंने आपको बता रखा है, मध्य बिंदु सूत्र कि अगर दो बिंदु एक एक्स वन वाई वन और दूसरा एक्स टू वाई टू दिया हो तो मध्य बिंदु सूत्र से उसके मध्य बिंदु का निर्देशांक हो जाता है x one plus x two by two और y one plus y two by two, ये ना होता है जी। तो यह आपका एक्स वन है वाई वन है, एक्स वन वाई वन होगा, ये as x two y two होगा। तो हमें आर का निर्देशांक निकालना है, तो आर का निर्देशांक, आर का निर्देशांक क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका minus three plus three by two और फिर four plus minus four by two. तो यहाँ जीरो बाई टू और यहाँ पर जीरो बाई टू, तो यानी कि जीरो जीरो आ जाएगा। तो हमने निकाल दिया कि आर का निर्देशांक क्या है, जीरो जीरो है। चलते अब अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, यदि ये चार बिंदु दिए गए हैं इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष है। चार बिंदु जो दिए गए हैं ये क्या है, समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हो रहा है इसी क्रम में। तो हमें x और y का मान ज्ञात करना है। देखिए यहाँ x है और यहाँ y है, इसका मान हमें ज्ञात करना है। तो मैं क्या करता हूँ, पहले एक समांतर चतुर्भुज बना लेता हूँ। ठीक है, समझाने के लिए आपको मैं एक समांतर चतुर्भुज बना लेता हूँ। अब इसके बाद देखिए मैं एक इसी क्रम में इनको सजाकर इनके शीर्षों को दर्शा देता हूँ। इसे A मान लेता हूँ, यहाँ B, ये C और D, और इनके निर्देशांक ये ले लेता हूँ। एक कॉमा दो, B का निर्देशांक होगा चार कॉमा वाई, सी का निर्देशांक होगा एक्स कॉमा सिक्स, ठीक है, एक्स कॉमा सिक्स, और डी का निर्देशांक होगा थ्री कॉमा फाइव। ये है। चलिए अब देखिए मैं इनके विकर्णों को भी मिला देता हूँ।
ठीक है, और इनके प्रतिच्छेद बिंदु को O देता हूँ। समझिए अब इसके बाद यहाँ हम लिखेंगे कि माना A जिसका निर्देशांक है एक कॉमा दो, B जिसका निर्देशांक है चार कॉमा वाई, C जिसका निर्देशांक है एक्स कॉमा सिक्स और D और D जिसका निर्देशांक है तीन कॉमा पाँच, समांतर चतुर्भुज समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी के शीर्ष हैं। ठीक है, चलिए ये हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं। अब यहाँ पे हम जानते हैं, ऐसे लिखेंगे, हम जानते हैं, क्या जानते हैं जी, हम जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण, समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, समद्विभाजित करते हैं, यानी दो बराबर भागों में बांटते हैं, यानी यह इसके बराबर हो जाएगा और यह वाला इसके बराबर हो जाएगा, समझे ना। ओ ए ओ सी के बराबर होगा, ओ बी ओ डी के बराबर होगा। तो जब ये एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं तो यहाँ कह सकते हैं कि ओ ए सी का मध्य बिंदु है और ओ बी डी का भी मध्य बिंदु हो जाएगा, हो जाएगा ना जी। यानी ये और ये बराबर हो रहा है, इसका मतलब वो मध्य बिंदु हो रहा है बी डी का और ए सी का भी मध्य बिंदु हो रहा है, क्योंकि यहाँ ओ ए ओ सी के बराबर है, इसलिए एक दूसरे को समद्विभाजित करते तो हो जाएगा ना। अतः ओ ए सी तथा बी डी का मध्य बिंदु है, क्या है ये, मध्य बिंदु है। तो हम लोग जानते हैं मध्य बिंदु का निर्देशांक कैसे निकालते हैं। अगर मान लो मुझे ए सी के मध्य बिंदु को निकालना होगा तो हम लोग क्या लिखेंगे, one plus x by two, देख लो x one plus x two by two और फिर two plus six by two, देख लो y one plus y two by two. उसी तरह से यह किसके बराबर होगा, देखो ए सी का मध्य बिंदु ओ है और बी डी का भी मध्य बिंदु है, तो इधर हम लोग बी डी का मध्य बिंदु निकालते हैं, तो दोनों तो आपके ओ ओ के ही निर्देशांक हम लोग निकालना, तो एक दूसरे के बराबर होंगे ना जी। चलिए तो क्या हो जाएगा, four plus three by two और y plus five by two, समझ रहे हैं ना। अब आगे हम इसे यहाँ पर सॉल्व करते हैं, क्या हो जाएगा, one plus x by two, यहाँ पे हो जाएगा आठ बट्टा दो, यहाँ सात बट्टा दो और y plus five by two. अलग अलग कर लेते हैं, x के नियामक को x के नियामक के बराबर, y के नियामक को y के नियामक के बराबर। One plus x by two equal to seven by two, और y plus five by two बराबर में एट बाई टू। टू से टू यहाँ कटेगा, यहाँ भी टू से टू कट जाएगा, ये उधर जाके घटेगा तो x बराबर छः और ये पाँच उधर जाके घटेगा तो y बराबर तीन, x का छः और y का तीन आ गया। समझ गए। चलते अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, कह रहा है उस बिंदु के निर्देशांक बताइए जो बिंदु से खींचे जाने वाले रेखाखंड को दिए गए अनुपात में बाह्यतः विभाजित करते हैं। ठीक है, यानी बाह्य रूप से विभाजित करते हैं। तो बाह्य रूप से विभाजन के लिए मैंने आपको सूत्र बता रखा है, विभाजन सूत्र। चलिए पहला देखते हैं। हमारे पास दो बिंदु दिए गए हैं और यहाँ अनुपात क्या दिया है, तीन अनुपात दो के अनुपात में बाह्य रूप से, ध्यान रखना, बाह्य रूप से विभाजित करने के लिए कह रहा है। तो चलिए मैं पहले बिंदुओं को ले लेता हूँ। एक बिंदु P ले लेता हूँ जिसका निर्देशांक है तीन कॉमा चार और एक बिंदु Q ले लेता हूँ जिसका निर्देशांक है हमारे पास माइनस छः कॉमा दो। इन दोनों को मिलाने वाली रेखाखंड जो ये PQ है, इसको बाह्य रूप से तीन अनुपात दो के, यानी कि बाह्य रूप कहने का मतलब कि वो इधर के तरफ कोई बिंदु होगा, ठीक है, या इधर हो सकता है। तो अगर ध्यान देना, यहाँ पे अनुपात देखो, अनुपात दिया है तीन अनुपात दो, यानी यह वाला अंक बड़ा हो और यह अंक अंक छोटा हो, पहला वाला अंक बड़ा हो दूसरा वाला अंक छोटा हो अनुपात में, तो वह बिंदु इधर होता है। और एक यहाँ देखो, यहाँ दिया है एक अनुपात दो, समझे ना। तो ध्यान रखना कि जब इस तरह से पहला इधर वाला अंक छोटा है इधर वाला अंक बड़ा है तो वह बिंदु इधर होगा, ठीक है, जो बाह्य रूप से विभाजित कर रहा होगा। यहाँ तीन अनुपात दो है, इसलिए जाहिर सी बात है कि वह जो बिंदु होगा वह इधर की ओर होगा, ऐसा कोई बिंदु होगा, ठीक है, इधर कोई बिंदु होगा आर, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, इसको यहाँ से मिला देते हैं, तो ये बाह्य विभाजन है इसलिए इसको मैं डॉटेड कर दूंगा, ठीक है। यह बिंदु आर क्या कह रहा है, PQ को, यानी P से Q को मिलाने वाले रेखाखंड को तीन अनुपात दो के अनुपात में बाह्य रूप से विभाजित करता है, यानी कि यहां से यहां, समझे ना, P से R तक ये तीन भाग है और यहां से यहां जो है यह आपका दो भाग है, समझे ना, इसका मतलब यह हुआ। तो हम लोग इसको as x one y one समझेंगे और इसको हम लोग एक्स टू वाई टू समझेंगे, ठीक है। और यहाँ जो अनुपात दिया है वह हो जाएगा m अनुपात एन। यहाँ पे मान लेंगे कि माना बिंदुओं बिंदुओं P जिसका निर्देशांक है तीन कॉमा चार और Q जिसका निर्देशांक है माइनस छः कॉमा दो को मिलाने वाली को मिलाने वाली मिलाने वाली रेखाखंड को, रेखाखंड कौन है, PQ को बिंदु R तीन अनुपात, बिंदु आर तीन अनुपात दो के अनुपात में, तीन अनुपात दो के अनुपात में बाह्य रूप से विभाजित कर रहा है ना, बाह्य रूप से विभाजित करता है या बाह्यतः विभाजित करता है, ठीक है, बाह्य रूप से विभाजित करता है या बाह्यतः विभाजित करता है, विभाजित करता है, हम लोग लिख देते हैं। तो हमने विभाजन सूत्र लिख रखा है, बाह्य रूप से जब विभाजित करता है तो उसके लिए मैंने आपको सूत्र लिखवा रखा है। क्या बताया था विभाजन सूत्र में? विभाजन सूत्र में क्या बता रखा है, तो बताया हुआ है मैंने M X two minus N X one बटा में M minus N, M Y two minus N Y one बटा में एम माइनस एन। तो यहाँ पे X one Y one X two Y two और एम अनुपात एन दिया ही है, तो हम रख देते हैं, हमें आर का निर्देशांक मिल जाएगा। तो इसलिए बिंदु आर का निर्देशांक, आर का निर्देशांक, चलिए हम लोग जो मान यहाँ पे माने उसी के अनुसार इसमें रख देते हैं। एम का मान है तीन, एक्स टू का मान है आपके पास माइनस छः, माइनस एन का मान है आपके पास दो और एक्स वन का मान है तीन और बटा में एम माइनस एन यानी कि तीन माइनस दो। एम का मान है आपके पास तीन, वाई टू का मान है दो, यहाँ से देख देख के बस रख देना है। एन का मान क्या है दो और वाई वन का मान है हमारे पास चार और बटा में तीन माइनस दो यानी एम माइनस एम, समझे ना, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। माइनस का अठारह माइनस का छः बटा में एक आ जाएगा, यहाँ छः और माइनस का चार दूना आठ बटा में एक, तो हो जाएगा माइनस का चौबीस, ठीक है, और यहाँ माइनस का दो, यही ना हमें निकालना था, हमें निर्देशांक मिल गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं इसके, इसका सेकंड नंबर देखिए पी जिसका निर्देशांक है माइनस दो कमा पाँच और एक बिंदु ले लेते हैं क्यू, थोड़ा सा आगे बढ़ा के लेते हैं, इधर लेते हैं, जिसका निर्देशांक है माइनस दो कमा पाँच और एक बिंदु क्यू है जिसका निर्देशांक है छः कमा चार। तो मैंने बताया है यहाँ देखो यह छोटा अंक है यह बड़ा अंक है, तो आपका जो आर होगा ना वह इधर हो जाएगा, समझे ना। चलिए हम लोग आगे ऐसे मिला देते हैं। तो यहाँ पे यह जो है बाह्य बिंदु वह है जिस क्या कर रहा है, यह आर इस पी क्यू रेखाखंड को एक अनुपात दो के अनुपात में विभाजित कर देता है, यानी कहने का मतलब कि पी से यहाँ तक की दूरी एक भाग है और क्यू से इसकी यहाँ से तक की दूरी दो भाग है, समझे ना, एक अनुपात दो के अनुपात में विभाजित करता है, इसीलिए यह बिंदु आर इधर आ रहा था और इसके पहले वाले क्वेश्चन में आर बिंदु हम लोग इधर लिए थे, ठीक है, समझ रहे हैं ना बात को। तो हम लोग यहाँ पे ये आपका एक्स वन वाई वन हो जाएगा, यह आपका एक्स टू वाई टू होगा और जो अनुपात दिया हो एम अनुपात एन ले लेंगे एक अनुपात दो। तो हम लोग यहाँ पहले लिख लेंगे कि माना बिंदुओं बिंदुओं P जिसका निर्देशांक है माइनस दो कॉमा पाँच और Q जिसका निर्देशांक है छः कॉमा चार को मिलाने वाली मिलाने वाली रेखाखंड रेखाखंड PQ को बिंदु R एक अनुपात दो के अनुपात में बाह्यतः विभाजित करता है। तो इसके लिए मैंने आपको विभाजन सूत्र लिखवा रखा है। विभाजन सूत्र क्या लिखवा रखा है, m x two minus n x one बटा में एम माइनस एन और m y two minus n y one बटा में एम माइनस एन। अब चलिए अब सभी मानों को रखकर हम लोग आर का निर्देशांक निकाल लेते हैं। तो आर का निर्देशांक क्या हो जाएगा, एम का मान एक, एक्स टू का मान छः माइनस एन का मान दो और एक्स वन का मान हो जाएगा आपका माइनस दो। ठीक है, समझे ना मान। चलिए अब देखिए आगे, नीचे एम माइनस एन यानी कि एक माइनस दो, यहाँ पे भी एम के जगह पे एक और वाई टू के जगह पे फोर। ठीक है, वाई टू का मान हमारे पास फोर है, देख रहे हैं ना आपके क्वेश्चन में ऊपर दिया हुआ है, माइनस एन का मान दो और वाई वन का मान है आपका पाँच बटा में एम माइनस एन एक माइनस दो, समझे ना। चलिए देखते हैं आगे क्या आएगा। यहाँ पर होगा छः प्लस का चार बटा में माइनस एक, चार माइनस दस बटा में माइनस एक, समझे ना, यही ना हो जाएगा आपका, यही ना होगा। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आपका छः चार दस हो जाएगा, दस बटा में माइनस एक, और यहाँ क्या हो जाएगा माइनस छः बटा में माइनस एक, यहाँ माइनस माइनस कट जाएगा तो माइनस दस और कॉमा में छः निर्देशांक आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, कह रहा है उस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो जो यहाँ पे ये जो दो बिंदु दिए गए हैं इनको मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपात तीन के अनुपात में विभाजित करती है। तो यहाँ ये नहीं कह रहा कि अंतः है या बाह्य, तो यहाँ पे जब ना कहे ना कि बाह्य विभाजन करना कर रहा है कि अंतः विभाजन कर रहा है, तो उसका मतलब अंतः विभाजन ही है। यहाँ पे हमें अंतः विभाजन से ही मतलब रखना होगा। ठीक है, अगर कहता है तो ठीक है, नहीं भी कहेगा तो हमें अंतः विभाजन ही निकालना होगा। चलिए तो एक को बिंदु P ले लेते हैं जिसका निर्देशांक माइनस एक कॉमा सात है, और एक बिंदु Q ले लेते हैं जिसका निर्देशांक चार कॉमा माइनस तीन है। ठीक है, अब इन दोनों को मिला देते हैं, इनको दोनों को मिलाने वाली रेखाखंड PQ हो गई और इस पर ही कोई बिंदु R है जो इसे क्या करता है, दो अनुपात तीन के अनुपात में विभाजित करता है। तो यह आपका एक्स वन वाई वन होगा, यह आपका एक्स टू वाई टू होगा और यहाँ पे ये अनुपात जो दिया है m अनुपात n ले लेंगे। ठीक है, अब देखिए हम लोग यहाँ मान लेंगे कि माना बिंदुओं बिंदुओं कौन कौन से है, P जिसका निर्देशांक है माइनस एक कॉमा सात और Q जिसका निर्देशांक है आपका चार कॉमा माइनस तीन को मिलाने वाली मिलाने वाली रेखाखंड रेखाखंड PQ को बिंदु R दो अनुपात तीन के अनुपात में अनुपात में विभाजित करता है। ये हम लोग ऐसे लिख लेते हैं, या अंतः विभाजित करता है, ये भी लिख सकते हैं। ठीक है, चलिए अब इसके बाद लगाते हैं विभाजन सूत्र। तो क्या होता है आपका विभाजन सूत्र? विभाजन सूत्र अंतः विभाजन के लिए ना मैंने बता रखा है आपको, m x two plus n x one और बटा में m plus n, m y two plus n y one बटा में m प्लस एन, यही ना होता है। तो चलिए इस पे रखते हैं और निकालते हैं आर का निर्देशांक। आर का निर्देशांक, बिंदु आर का निर्देशांक क्या होगा, चलिए देखते हैं। एम के जगह पर आप रखोगे दो, एक्स टू के जगह पे है आपका चार, एन के जगह पर थ्री और एक्स वन के जगह पर माइनस का वन बटा में एम प्लस एन यानी कि दो प्लस तीन। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए एम के जगह पे रखोगे आप दो और वाई टू की जगह माइनस का तीन, ठीक है, और प्लस एन के जगह रखेंगे थ्री और वाई वन के जगह पर सात और बटा में दो प्लस तीन। चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं। तो आठ माइनस तीन बट्टा पाँच और यहाँ पर हो जाएगा माइनस का छः प्लस इक्कीस बट्टा पाँच, तो यहाँ से क्या आ जाएगा पाँच बट्टा पाँच और यहाँ से पंद्रह बट्टा पाँच, तो ये कट जाएगा एक बार में और एक कट जाएगा तीन बार में, यानी एक कॉमा तीन इसका निर्देशांक आ गया। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, क्या रहा है कि बिंदु, ये दो बिंदु दिए गए हैं, इनको जोड़ने वाली रेखाखंड को समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक दीजिए। तो चलिए मैं एक बिंदु ले लेता हूँ पी जिसका निर्देशांक दिया है चार कॉमा माइनस एक, और एक बिंदु यहाँ ले लेता हूँ क्यू जिसका निर्देशांक दिया है माइनस का दो कॉमा माइनस का तीन। इन दोनों को मिलाने वाली रेखाखंड पे कितने बिंदु लेने होंगे, हमें दो बिंदु लेने होंगे, तभी ये समत्रिभाग यानी कि तीन बराबर भागों में बटेगा।
ठीक है, तो एक आर मान लेते हैं और एक एस मान लेते हैं। देख रहा है ना, यह आर और एस क्या कर रहा है, इस पी क्यू को, इस रेखाखंड पी क्यू को तीन बराबर भागों में बांट दे रहा है, ये तीन बराबर भागों में बांट दे रहा है। तो अगर मैं आर के लिए जो अनुपात होगा वह क्या लूंगा, यह एक भाग है और इधर ये दो भाग है, तो यहाँ अनुपात हो जाएगा एक अनुपात दो। और एस की बात करेंगे तो यहाँ पर हमें अनुपात क्या लेना होगा, तो इधर दो भाग है और इधर एक भाग है, तो अनुपात हो जाएगा दो अनुपात एक। अंतः विभाजन की ही यहाँ बात करेंगे तो हम लोग मान लेते हैं कि माना बिंदुओं बिंदुओं P जिसका निर्देशांक है चार कॉमा माइनस एक और बिंदु Q जिसका निर्देशांक है माइनस दो कॉमा माइनस तीन को मिलाने वाली मिलाने वाली रेखाखंड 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 PQ को बिंदुएं आर तथा S तीन बराबर भागों में बांटती हैं, यानी कि समत्रिभाजित करती हैं, भागों में बांटती है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, ये जो समत्रिभाग करने वाले बिंदु हो रहे हैं इन्हीं के बिंदुओं का निर्देशांक हमें ज्ञात करना है, यानी कि आर और एस का निर्देशांक ज्ञात करना है। तो यह आपका एक्स वन वाई वन होगा, यह आपका एक्स टू वाई टू होगा, और अनुपात एक बार एम अनुपात एन ये लेंगे जब आर का निर्देशांक निकालेंगे, और एम अनुपात एन यह लेंगे जब एस का निर्देशांक निकालेंगे, और X one Y one X two Y two यही रहेगा। तो हम लोग इसके लिए विभाजन सूत्र पढ़ चुके हैं, M X two plus N X one बटा में M plus N, M Y two plus N Y one बटा में एम प्लस एन। तो चलिए एक एक करके निकालते हैं। पहले निकालते हैं आर का निर्देशांक, एम के जगह पर क्या होगा, एम के जगह पर एक होगा और एक्स टू के जगह पर माइनस का दो, ठीक है, प्लस एन के जगह दो होगा और एक्स वन के जगह पर फोर और बटा में आपका एम प्लस एन यानी कि एक प्लस दो। एम के जगह एक, वाई टू के जगह पर आपका होगा माइनस का थ्री प्लस एन के जगह पे दो और वाई वन के जगह होगा माइनस का एक और बटा में एम प्लस एन यानी कि एक प्लस दो। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ से माइनस का दो प्लस का आठ बटा तीन, ठीक है, और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका माइनस का तीन माइनस का दो और बटा में तीन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, घटा देंगे तो छः बटा तीन और यहाँ पर माइनस का पाँच बटा में तीन, ये कट जाएगा दो बार में, तो दो कॉमा माइनस का पाँच बटा तीन, ये निर्देशांक आ गया आर का। अब रहा हमें एस का निर्देशांक निकालना है, तो निकालते हैं एस का निर्देशांक।
एस का निर्देशांक क्या हो जाएगा इसका निर्देशांक के लिए, तो भाई एम के जगह पे आप लोगे दो, एम अनुपात एन, दो अनुपात एक लेके चलेंगे, और आपका एक्स टू है माइनस टू प्लस एन के जगह पे एक और अब एक्स वन है आपका फोर बटा में एम प्लस एन यानी दो प्लस एक, एम के जगह पे दो और एक्स टू वाई टू है आपका माइनस का तीन, एन के जगह पे एक और वाई वन है आपका माइनस का एक और बटा में एम प्लस एन यानी कि दो प्लस एक। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं, तो यहाँ क्या आ जाएगा, जी, जीरो आ जाएगा, यानी कहने का मतलब माइनस चार प्लस चार होगा तो जीरो हो जाएगा, माइनस चार प्लस चार बटा तीन, यहाँ माइनस का छः माइनस का एक बटा में तीन, तो यहाँ से आ जाएगा आपका जीरो बटा में तीन और यहाँ माइनस सेवन बाई थ्री, तो जीरो बटा तीन यानी कि जीरो और माइनस का सेवन बाई थ्री, तो हमने इसका भी निर्देशांक निकाल दिया और ऊपर मैंने आर का निकाल दिया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या रहा है, एक रेखाखंड का एक अंतः बिंदु तेरह कॉमा उन्नीस है, यदि उसका मध्य बिंदु दिया हो, यहाँ पे दिया है मध्य बिंदु, तो दूसरे अंतः बिंदु के निर्देशांक निकालने। समझिए हम लोग एक रेखाखंड ले लेते हैं पी क्यू, ठीक है, इसका एक अंतः बिंदु यानी कि ये मान लेते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है तेरह कॉमा उन्नीस, हमारे पास ये क्यू का नहीं दिया हुआ है, यही निकालना है, और इसका मध्य बिंदु दिया है, ठीक है, माइनस का नौ और कॉमा में तीस, इस बिंदु को आर मान लेते हैं। यहाँ लिख देते हैं कि माना आर रेखाखंड पी क्यू का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है, और जहां आर का जो आपका, जहां अगर बात करें आर का निर्देशांक ये हो जाएगा जो दिया हुआ है मध्य बिंदु, और एक अंतः बिंदु यहाँ पे हमने ये ले लिया, तो हमें ये दूसरा क्यू का निर्देशांक निकालना, तो हम लोग इसको मान लेते हैं कि एक्स वाई है। तो यहाँ पर पी का निर्देशांक हम लोग ले लेते हैं कि यह दिया हुआ है तेरह कॉमा उन्नीस, ठीक है, और हम लोग यहाँ पर मान लेते हैं कि माना बिंदु क्यू का निर्देशांक एक्स वाई है, ठीक है। तो अब यहाँ पे मध्य बिंदु सूत्र से देख सकते हैं, मध्य बिंदु सूत्र से क्या हो जाएगा, तो तेरह प्लस एक्स बटा दो और उन्नीस प्लस वाई बटा दो, देख लीजिए x one plus x two by two, y one plus y two by two, ठीक है, क्या हो जाएगा बराबर में जो मध्य बिंदु होगा माइनस नौ कॉमा में तीस। अब अलग अलग यहाँ पर हम लोग कर देते हैं, ठीक है। चलिए, यानी x के नियामक को x के नियामक के बराबर कर देते हैं और y के नियामक को y के नियामक के बराबर कर देते हैं। तो ये जाके उधर कितना हो जाएगा, तेरह एक्स प्लस तेरह प्लस एक्स बराबर में माइनस का अट्ठारह, ये जाके उधर माइनस का हो जाएगा तो माइनस अट्ठारह और माइनस का तेरह कितना आ जाएगा, माइनस का इकतीस आ जाएगा, माइनस का इकतीस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो उन्नीस प्लस वाई बराबर में ये तीस दूना साठ, ये जाके उधर घटेगा तो y बराबर में साठ में से उन्नीस घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, इकतालीस आ जाएगा, यही ना है। यहाँ पे लिख सकते हैं कि बिंदु जो आपकी है, बिंदु क्यू, क्यू का निर्देशांक यानी कि जो दूसरा अंत अंतः बिंदु है उसका निर्देशांक माइनस का इकतीस कॉमा इकतालीस हो जाएगा। समझ गए? तो हम लोग इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में आगे क्वेश्चन को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है PATH FINDER CLASSES CHAPRA, दूसरा है आपका Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir, ठीक है। और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। तो जल्दी से जाके गूगल पे सर्च करिए W W W dot Ravikant sir dot in.